आज दोस्तों 29 नवंबर है, जो कि आज आप लोगों को पता ही होगा और शायद नहीं भी पता होगा, क्योंकि आज ऐसे लोगों की जयंती है जिन्हें शायद हमारा समाज स्वीकार नहीं करता है, न करता था। और वो एक महान स्वतंत्रता सेनानी matadin Valmiki ji हैं,
कच्ची है अंदर
जिनका आज जयंती है। और सभी देशवासियों को matadin Valmiki की जयंती पर हार्दिक बधाई एवं सत सत नमन। Bhim army Bharat Ekta mission और आज़ाद समाज पार्टी की तरफ से सभी देशवासियों को matadin Valmiki जयंती पर सत सत नमन और बधाई। तो दोस्तों, matadin Valmiki ji एक ऐसे महापुरुष थे जिन्होंने अंग्रेज़ों के साथ लोहा लिया और सबसे पहले उन्हीं को फांसी दी गई।
थोड़े पकाई है।
उसके बाद में आपने एक और नाम सुना होगा, सन अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में mangal pandey जी को भी फांसी हुई थी। नींव तो इन्होंने ही रखी थी, जो आज़ादी की नींव बोली जाती है, तो सबसे पहले जिन्होंने आज़ादी की नींव रखी थी और सबसे पहले जो लोहा लिया था वो थे matadin Valmiki ji. और इन सब चीज़ों की जो मतलब इनको जो आग लगी थी जाति के नाम पे, वो जहाँ ये काम करते थे, यानी कि ये एक British company East India company में काम करते थे, जहाँ पे कारतूस बनते थे दोस्तों। और वो कारतूस कैसे बनते थे कि जो मांस मच्छी के बनते थे और ऐसे ऐसे बनते थे कि आपको क्या बताऊं। सन 8 अप्रैल अट्ठारह सौ सत्तावन को पहली जब मतलब फांसी दी गई थी, तो आठ अप्रैल अट्ठारह सौ सत्तावन को matadin Valmiki ji को फांसी दी गई और उनके ऊपर मुकदमा भी चलता रहा। और उस मुकदमे का जो नाम पड़ा वो था ब्रिटिश सरकार बनाम मातादीन। क्या था दोस्तों? ब्रिटिश सरकार बनाम मातादीन।
हाँ।
ऐसे महापुरुष थे जो कि स्वतंत्रता संग्राम के sutradhar sutradhar अमर शहीद matadin Valmiki ji. ऐसे लोगों को क्यों हमारा समाज भूल जाता है? जो हमारा पिछड़ा हुआ बहुजन समाज है, आज वो पूरी तरह से भूल चुका है इनको, जिनका इतना बड़ा योगदान रहा उनको एक बार भी नहीं याद करता।
इसी के साथ ही दोस्तों जय भीम, नमो बुद्धाय। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। और हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट ज़रूर करें, क्योंकि आपका सपोर्ट दोस्तों हमें बहुत मतलब प्रेरित करेगा, मोटिवेट करेगा। तो दोस्तों जय भीम, नमो बुद्धाय।